Find equivalent resistance between A and B. A और बी के बीच में गिवन नेटवर्क के लिए इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है। Then current that passes through two ohm resistance nearest to the battery, ठीक है, करंट जो कि टू ओम रजिस्टर में पास करेगा nearest to the battery, nearest to the battery two ohm कौन सा है, ये वाला है। सो इसमें जो करंट होगा वो हमें निकालना है, ठीक है। ये नेटवर्क कैसा है, ये नेटवर्क है infinite ladder network, इसको बोलते हैं infinite ladder network, ठीक है। इसमें ध्यान से देखिएगा, इसमें सेक्शन इन्फिनिटी तक कंटिन्यू हो रहा है, डॉटेड लाइन है ना यहाँ पर, सो ये इन्फिनिटी तक कंटिन्यू होगा। कैसे, देखिए वन ओम इस तरह का है, वन ओम और टू ओम, ठीक है, वन ओम और ये टू ओम, ठीक है, ये कंटिन्यू है, ठीक है। देखिए यहाँ पे वन टू, फिर वन टू, फिर वन टू, फिर वन टू, ये कंटिन्यू होगा, इसको हम लोग बोलते हैं infinite ladder network, ठीक है। सो कैसे निकालेंगे, देखिए पहले भी इस पर हम वीडियो बना चुके हैं। सो देखिए क्या करना है, सबसे पहले जो एक सेक्शन है इसको आपको छोड़ देना है, ठीक है, और बाकी सेक्शन के लिए हम लोग क्या करेंगे, उसको हटा के जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो कनेक्ट कर देना है। मान लेते हैं let the equivalent resistance between A and B is R equivalent या आर मान लीजिए, ठीक है। ए और बी के बीच में हम लोग क्या मान लिए, हम लोग मान लिए कि रेजिस्टेंस जो है ए और बी के बीच में आर है, ठीक है, ये मान लीजिए। सो इन्फिनाइट है, सो ए और बी के बीच में अगर आर है, सो इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में भी आर ही होगा, इस पॉइंट इस पॉइंट के बीच में भी आर ही होगा। क्यों? क्योंकि ये इन्फिनाइट है, ठीक है। सो क्या करना है, एक सेक्शन को रहने दीजिए, वन टू, फर्स्ट वन को रहने दीजिए, बाकी को हटा के उसकी जगह पर आर जो हम लोगों ने माना है उसको कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। सो ये सर्किट कुछ इस तरह का हो जाएगा, ध्यान दीजिए, हमने एक सेक्शन को रहने दिया, ठीक है। देन सिक्स वोल्ट हमने कनेक्ट कर दिया, इसको ए मान लिया, ए बी है, ठीक है, वन ओम टू ओम, ठीक है ना। अब क्या करेंगे, हम लोग माने इसके बीच में आर है, सो आर को यहाँ पर कनेक्ट कर देना है, ठीक है। अब ये सर्किट कुछ इस तरह का हो गया, ठीक है, आर टू ओम वन ओम, और यहाँ पर हम लोग आर ऑलरेडी माने हैं, सो that means इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन निकालिए, इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन निकालिए, उसके साथ ये सीरीज में ऐड कीजिए, that is equal to R. So क्या हो जाएगा, देखिए इन दोनों का parallel combination R one R two divide by R one plus R two, that means two R divide by two plus R, ये इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन आ गया, उसके साथ ये सीरीज में है, सो प्लस वन कीजिए, that is equal to what, R. क्यों? क्योंकि ये पैरेलल कॉम्बिनेशन के साथ सीरीज में इसका जो ओवरऑल रेजिस्टेंस है वो क्या है, आर ही है जो हम लोग माने हैं, that is equal to R. अब इसको सॉल्व करना है, सो सॉल्व करते हैं। सो देखिए वैल्यू क्या होगा, टू आर plus two plus R divide by two plus R equal to R, यही है। सो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, so three R plus two equal to two R plus R square, ठीक है। सो देखिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगा, आर स्क्वायर राइट साइड ले, ले जाइए, minus R minus two equal to zero, ठीक है। सो ये क्वाड्रेटिक है, इसको सॉल्व कीजिएगा। सो आर का दो वैल्यू आएगा, एक माइनस वन आएगा और एक टू आएगा। ऐसे भी ध्यान दीजिएगा, अगर इसमें माइनस वन पुट करें हम लोग, सो ये one plus one two minus two zero हो जा रहा है, और R equal to two put करेंगे, so four minus two minus two, so four minus four is zero, ठीक है। That means R equal to minus one और R equal to minus one and R equal to two, ये दो इसका सॉल्यूशन होगा। अदरवाइज फैक्टराइज भी कर सकते हैं, सो फैक्टराइज भी इसको करेंगे, सो आर माइनस टू, ठीक है, और R plus one equal to zero आएगा, ठीक है। So that means R equal to minus one and R equal to two, ये दो वैल्यू आएगा। But resistance can not be negative, resistance क्या निगेटिव हो सकता है? नहीं। सो इस वैल्यू को क्या करना है, लीव कर देना है, छोड़ देना है, ठीक है। Then R equal to two ohm, ये आपका आंसर हो जाएगा। Means equivalent resistance between terminal A and B, या फिर इसमें टर्मिनल ए और बी के बीच में कितना होगा, टू ओम होगा, ठीक है। ये हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया। अब बोला गया है कि इस टू ओम में करंट कितना होगा जो नियरेस्ट टू बैटरी है। सो देखिए सर्किट कुछ इस तरह का है, फिर से ड्रॉ करते हैं, वन देन टू ओम, और इसके पैरेलल में आर था ना, इसका वैल्यू भी कितना आ गया, टू आ गया, सो इट इज टू ओम और ये वन ओम। यहाँ पर बैटरी कितना है, सिक्स वोल्ट का है, कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। सो बैटरी कितना सप्लाई करेगा ये निकालिए। सो देखिए इसको टू टू का पैरेलल निकालिए, टू टू का पैरेलल कितना हो जाएगा, वन ओम होगा, ओम होगा, two into two divide by two plus two, ठीक है। सो वन ओम, देन इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन निकाल लिया वन ओम, ठीक है, ये भी वन ओम, और यहाँ पर बैटरी कितना हो गया, सिक्स वोल्ट। सो करंट इसको निकालिए आई को, सो आई का वैल्यू कितना हो जाएगा, that is equal to six divide by one plus one, ठीक है, that means six by two, so that is equal to three ampere. So three ampere current यहाँ पर आ गया, डैट मीन्स ये वाला थ्री एम्पियर है। सो यही करंट देखिए आगे जाके दो पार्ट में डिवाइड होगा, ठीक है, और दोनों रेजिस्टेंस का वैल्यू सेम है, सो डैट मीन्स ये करंट जितना होगा उतना ही करंट ये भी होगा। सो थ्री बाई टू इसमें, थ्री बाई टू इसमें, ठीक है ना। सो करंट रिक्वायर्ड जो होगा, मान लीजिए इस करंट को अगर हम लोग मान लेते हैं, let's it is I one, ठीक है। सो आई वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, that is one point five ampere, ठीक है। सो I one is equal to 1.5 ampere, किसका, 3 एम्पियर का हाफ, ठीक है। या फिर करंट डिवीजन रूल भी यूज कर सकते हैं ना हम लोग, ठीक है। इस तरह से ये आई है, इस this is I one R one, then I two R two. So I one का वैल्यू क्या होता है, दैट इज अपोजिट ब्रांच का resistance R two divide by R one plus R two into main branch current. Similarly I two क्या हो जाएगा, this is equal to R one, I two equal to opposite branch का resistance divide by R one plus R two into I, ठीक है। ये फॉर्मूला चलता है। सो इसको भी यूज़ करेंगे, सो वैल्यू यही आएगा। कैसे, आपको इसमें निकालना था ना आई वन, सो देखिए आई वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, अपोजिट ब्रांच का resistance 2 divide by 2 plus 2, ठीक है, into main branch current 3। So it is two by four into three, that means three by two, that is equal to one point five ampere, ठीक है। 1.5 एम्पियर आएगा किसमें, इस वाले में, ठीक है। सो आई होप ये क्लियर हो गया होगा किस तरह से हम लोग equivalentresistance निकालेंगे इसमें, ठीक है।